आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Hello guys, इस क्वेश्चन में बोल रहा है कि average density of a gas at a constant temperature, constant temperature पे एवरेज डेंसिटी कितना होगा गैस का, ये हमें क्वेश्चन में पूछ रहा है। अगर हम यहाँ पे देखें तो हम आइडियल गैस अगर इक्वेशन यहाँ पे देखें, ये क्या दिया हुआ है, ये होता है PV is equal to N R T होता है, ठीक है। P क्या होता है, P होता है प्रेशर, V होता है वॉल्यूम, N होता है number of the mole, R होता है गैस कांस्टेंट जिसका वैल्यू होता है 8.314 जूल पर मोल केल्विन, एंड T होता है टेम्परेचर। अब हमें बोल रहा है कि कांस्टेंट टेम्परेचर पे डेंसिटी, एवरेज डेंसिटी क्या होगा, ठीक है ना। ये average density at a constant temperature, ये हम कांस्टेंट कर दे रहे हैं टेम्परेचर। तो इसको हम सबसे पहले क्या करते हैं कि डेंसिटी में बदल देते हैं। तो हम डेंसिटी को क्या लिख सकते हैं, density P is equal to N upon V into R T लिख सकते हैं। इसको क्या बोल सकते हैं, डेंसिटी इस टर्म को बोल सकते हैं, ठीक है, रो इंटू आर टी। अब क्या है, टी क्या है, कांस्टेंट हमारे पास, और आर भी क्या है, कांस्टेंट है। तो ये क्या बोल सकते हैं, सी इंटू रो, ठीक है। सी क्या है, कांस्टेंट, यानी कि हमारे पास डेंसिटी जो है प्रोपोर्शनल टू क्या आ जाएगा, प्रेशर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे बोल रहा है क्वेश्चन में कि average density of the gas at a constant temperature increase due to collision, ठीक है। कॉलिजन के कारण क्या होगा, कॉलिजन के कारण यहाँ पे इंक्रीज नहीं करेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कुछ रिलेशन ही नहीं डेंसिटी और कॉलिजन में, ठीक है। अगर मान लेते हैं कि यहाँ पे हमारे पास ये गैस कंटेनर है और इसमें सम मॉलिक्यूल है, मान लेते हैं हम गैस का, ठीक है, गैस का मॉलिक्यूल ऐसा, तो अगर ये मान लेते हैं कि कॉलिजन कर रहा है एक दूसरे का आपस में, ठीक है, जो कि ये हमेशा मूव करते रहता है गैस, यहाँ पे इलास्टिक कॉलिजन होते रहता है, ठीक है, ये इलास्टिक कॉलिजन होते रहता है। अगर यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट का बात करूं तो डिस्प्लेसमेंट हमारा ये गैस का कितना होता है, ये होता है जीरो, ठीक है, ये कॉलिजन होते रहता है। तो यहाँ पे ए नंबर ऑप्शन में है कि increase due to the collision, क्या एवरेज डेंसिटी कॉलिजन के कारण इंक्रीज हो जाएगा। बी नंबर दिया हुआ है कि decrease due to the collision, C number दिया हुआ है कि does not change with the collision, और डी, डी नंबर में दिया हुआ है इंक्रीज और decrease depend upon the nature of the gas, gas के नेचर पे डिपेंड करता है। तो यहाँ पे मैं अगर जितना मैं यहाँ पे जान रहा हूँ, जितना मेरे पास इंफॉर्मेशन है, उसके अनुसार मैं क्या बोल सकता हूँ, does not change with the collision, because collision और हम डेंसिटी में अभी तक कोई रिलेशन हम लोग नहीं ला पाए हैं, ठीक है, क्योंकि हम यहाँ पे कॉलिजन में नहीं कह सकते। कॉलिजन के कारण क्या होगा कि हमारा प्रेशर बढ़ेगा या फिर घटेगा, ये हम नहीं कह सकते हैं यहाँ पे अभी। तो अगर हम प्रेशर में यहाँ पर रिलेशन नहीं ला पा रहे हैं कॉलिजन का, तो हम यहाँ पे नहीं कह सकते हैं कि इसका डेंसिटी जो है घटेगा या बढ़ेगा। क्लियर है बात?
तो यहाँ पे हम अभी क्या कहेंगे, does not change with the collision. Collision से कोई फर्क नहीं पड़ता है, कॉलिजन हो या नहीं हो, डिक्रीज इंक्रीज कुछ नहीं होगा, इसमें कोई चेंज नहीं आएगा density of average density of gas पे। अगर हम एवरेज डेंसिटी का बात करें कोई चेंज नहीं आएगा कॉलिजन पे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।